Bank Nifty की डेली एनालिसिस में आपका स्वागत है। आज Bank Nifty ने अपना सबसे सर्वोच्चतम अपना एक ऊंचाई पकड़ा है और क्लोज किया है 44,716 पे। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो सिर्फ चार दिनों के अंदर Bank Nifty ने एक लगभग 1200 पॉइंट का मार्केट कवर किया है। 1200 आप ध्यान से देखिए, यहाँ से पिछले सिर्फ चार दिन में, चार दिन पहले यहाँ पर था 43,500 और वहां से मार्केट का देखिए उछाल, ये बड़ा शानदार होता है। और ये सब प्राइस एक्शन के थ्रू आप इसको जांच सकते, देख सकते हैं। तो देखिए ये प्राइस एक्शन के को आराम से बहुत बेहतरीन तरीके से मार्केट ने, लेकिन एक बात है, इन सब चीजों को जानने समझने के लिए थोड़ा वक्त जरूर लगेगा। अब मार्केट आगे क्या कर सकता है पहले ये बात समझ लेते हैं। देखिए मार्केट ने अपना जो पिंजरा है उसको तो तोड़ा है, कई महीनों का एक पिंजरा बना हुआ था, 44,450 का एक पिंजरा बना हुआ था, उसको फाइनली मार्केट ने आज ब्रेक दे दिया है। और ऐसा शानदार एक ट्रेंड अभी आया है जो ये ट्रेंड आपको और बहुत जल्दी forty five thou-, forty four, forty five thousand तक ले जाने में सक्षम रहेगा। अब हमें बस देखना ये है कि मार्केट, देखिए मार्केट ना बहुत सही जगह पे है। सही जगह का यहाँ पे अर्थ क्या है कि मार्केट आपको बहुत अच्छा पैसा दे सकता है, मार्केट यहाँ से वोलाटाइल हो सकता है, क्योंकि मार्केट मैं आपसे बार-बार कहता हूँ कि 500 टू 1000 के रेंज के बीच में जब तक मार्केट रहेगा, तो इसलिए मार्केट का अगर आप देखेंगे, मार्केट के अभी मार्केट पूरी तरीके से हवा में है। यहाँ तक तो चलिए एक बार हम मान सकते थे कि कल तक का अगर हम देखेंगे बुधवार तक का कि मार्केट यहाँ पे बहुत ज़्यादा, आ, काम नहीं कर रहा था, लेकिन अब जब मार्केट में एक, एक मूव आया है, ये मूव आपको बहुत बड़ा होगा और शानदार पैसा बना के दे सकता है। अब देखिए यहां पर क्या आज के अगर मैं 5 मिनट का टाइम फ्रेम कर दूं तो यहां पे आज का आज कामकाज देखिए मार्केट में, मार्केट शुरू हुआ है और शानदार बिल्कुल सपोर्ट से जो एक उछाल आया है, ये 150 पॉइंट का था। आज बहुत सारे लोग यहाँ पे ट्रैप हुए हैं। कैसे ट्रैप हुए मैं आपको बताता हूँ। देखिए 500, 550 ये सब साइकोलॉजिकल एक, अ, नंबर होता है जहां पे पहले से ही बायर्स मौजूद होते हैं, ऑलरेडी बायर्स मौजूद होते हैं। अगर मार्केट ऊपर से नीचे आ रहा है तो ऐसे समय में आपको बायर्स पहले मिलेंगे। हाँ, अगर ये उल्टा होता, नीचे से अगर ऊपर मान लीजिए 350 से अगर 500 तक पहुंचता तो वहां पे आपको कॉल राइटर मिलते, तो मार्केट वहां से नीचे आता। लेकिन ये मार्केट ऊपर से नीचे आ रहा तो इसलिए यहाँ पे बायर्स मिलना बड़ा स्वाभाविक बात थी। अब यहाँ से जो मार्केट ने 150 पॉइंट का मूव दिया है, बहुत सारे लोगों का तो उसमें पहले सारे दिन का पैसा उसमें बन गया है। सिर्फ 5 कैंडल में आप ध्यान से देखेंगे तो सिर्फ ये 1 2 3 4 5 कैंडल में मार्केट ने 150 पॉइंट का मूव दिया है। वहां से फिर मार्केट थोड़ा सा कंसोलिडेट हुआ, लेकिन ये कंसोलिडेशन देखिए फिर भी आप अगर यहां से देखेंगे तो मार्केट यहां से लगभग उठता ही चला गया, कहीं पे भी रुकावट नहीं थी, ये सीधा 800 तक पहुंचने की कोशिश मार्केट ने किया है। लेकिन हम पहले से जानते हैं कि 800 भी एक साढ़े सात सौ, आठ सौ, ये ऑलरेडी एक स्ट्रॉन्ग एक रेजिस्टेंस है, जहां से मार्केट फिर से एक यहाँ पे लगभग 50 पॉइंट का कंसोलिडेशन मार्केट ने रखा अपने आप में और वो उस चीज़ को जारी रखा दिन भर लगभग डेढ़ दो बजे के बाद से। अब इसी जगह से कल अगर मार्केट दोबारा खुलेगा तो आप क्या करेंगे? इसी जगह से मतलब हो, होगा कि 700 यहां से अगर शुरू होकर मार्केट अगर नीचे चला जाता है, याद रखिएगा मार्केट फिर डाउनफॉल होगा। अगर 700 को क्रॉस करके मार्केट नीचे जाता है साढ़े छह सौ, छह सौ, तो समझ जाइए कि मार्केट वहां से और नीचे जाने वाला है। लेकिन दोबारा 500 एक आएगा आपके पास, तो 500 को अगर वो ब्रेक कर देता है, एक मतलब वन वे में ब्रेक कर देता है तो साढ़े चार सौ तक या 400 तक आके ठहर जाएगा, ऐसा हो सकता है। तो इसलिए उसके लिए भी तैयार रहेगा। अब मार्केट अगर पहले से ही अगर सोचेंगे कि मार्केट यहां से पहले गैप अप अगर खुलता है, गैप अप कहाँ खुलता है, लगभग अगर मान लीजिए साढ़े आठ सौ के आसपास खुलता है या 800 के आसपास खुलता है, तो मार्केट यहाँ से नीचे नहीं जाएगा, मार्केट ऐसे ऊपर जाएगा फिर, ठीक है, साढ़े आठ सौ, नौ सौ, साढ़े नौ सौ और फिर फोर्टी फाइव थाउजेंड, इस तरीके से मार्केट ट्रैवल करेगा। और मार्केट पहले से अगर गैप डाउन खुल जाता है तो देखिए गैप डाउन में तो मजा आपको ज्यादा आएगा, क्यों गैप डाउन में, लेकिन एक बात है 500 के नीचे शुरू नहीं होना चाहिए, क्योंकि 500 के नीचे होगा ना फिर से आपको वहां पे सेलर एक बार एक्टिवेट होते हुए दिखाई देंगे। इसलिए 500 के ऊपर ही अगर खैर मनाइए कि 500 के ऊपर ही खुले, फिर आपको मार्केट एक बार बुलिश नजर आएगा। तो इस तरीके से मार्केट को जब तक आप देखेंगे नहीं, चीजों को समझेंगे नहीं, और ये एम पैटर्न बना है 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे, एम पैटर्न में बहुत सारी बातें होती है। मार्केट यहाँ से गैप डाउन खुलता है और वहां से फिर मार्केट अपने आप को रिकवर करने की कोशिश करता है। तो ये सारी छोटी-छोटी बातें हैं, जब तक आप इन सब चीजों में प्राइस एक्शन को फॉलो नहीं करेंगे तब तक आपको काम करने में मजा नहीं आएगा और हमेशा चिंतित रहेंगे कि मेरा नंबर कब आएगा कि मैं बहुत अच्छा ट्रेडर बनूंगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।